जय श्री राम, जय श्री राधे। कैसे हैं आप सब? मैं आपका मित्र विक्रम। आज आपको चौथे भाव की एक महत्वपूर्ण जानकारी आप सबसे साझा करूँगा। देखिए, कुंडली का जो चौथा भाव होता है वो हमारे घर, मकान, सुख, पारिवारिक सुख का भाव होता है। हम अपने जीवन में कितनी सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे, कितना सुख होगा हमारे जीवन में, ऐश्वर्य कितना होगा, धन दौलत भी, गाड़ी, मकान, कार, ये सारी चीज़ें चौथा भाव ही प्रदान करता है। चौथा भाव जितना मजबूत होगा, जितना शुभ ग्रह से दृष्ट होगा, उतना ही हमें चौथे भाव से रिलेटेड चीज़ों के रिजल्ट प्राप्त होंगे। अब सिर्फ अकेले चौथा भाव यहाँ पे कार्य नहीं करेगा। अगर आपको ये लगता है कि हमारा चौथा भाव बहुत अच्छा है, मजबूत है, शुभ ग्रह वहाँ पे हैं, जैसे अगर मेष लग्न की बात करें अगर हम, तो चौथा, चौथे भाव में चार नंबर की जो राशि आएगी वो कर्क राशि, और चंद्रमा अगर यहाँ स्वराशि के बैठे हुए हैं तो कई बार ऐसा देखने को भी मिलता है कि आपको माता के सुख और भूमि, भवन, इन सब चीज़ों के सुखों की कमी भी देखने को मिलती है। तो आवश्यक नहीं है कि सिर्फ चौथे भाव से ही चौथे भाव के सुख लिए जाएंगे। अगर वो मजबूत होगा तभी आपको सारे सुख मिलेंगे, इन सब चीज़ों के भौतिक सुख सुविधाएं मिलेंगी। तो मैंने एक निचोड़ निकाला कि चौथे भाव के एक घर आगे और चौथे भाव के एक घर पीछे का जो भाव है, आप उसे समझने की कोशिश करिए और उन चीज़ों को अगर आप जीवन में अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। जैसे मेष लग्न की ही कुंडली की हम बात करते हैं कि अगर चौथे भाव में जो राशि बनती है वो कर्क राशि है और तीसरे भाव एक घर पीछे जो राशि बनती है वो तीन नंबर बनेगी मिथुन राशि, जो बुध की राशि है, और एक घर आगे पांचवें घर पे जो राशि बनेगी वो सूर्य की बनेगी। तो अगर हमें सुख चाहिए चौथे घर के, तो हमें तीसरे और पांचवें भाव को मजबूत करना, उन्हें देखना बहुत आवश्यक है। और उन्हीं चीज़ों से रिलेटेड अगर हम काम करेंगे, उनके तत्वों को धारण करेंगे तो हमारे जीवन में सुख आएगा।
जैसे तीसरा भाव एक घर पीछे पराक्रम का भाव होता है, तीसरा भाव आप सभी जानते हैं। तो बुद्ध मतलब बुद्धि और वाणी, अगर आप अपनी बुद्धि और वाणी का प्रयोग करेंगे तो आपका चौथे भाव का सुख भी आपको मिलना शुरू हो जाएगा। और पांचवें भाव में सिंह राशि जो बनती है वो सूर्य की राशि है। सूर्य गवर्नमेंट क्षेत्र से रिलेटेड होते हैं, आत्मसम्मान से रिलेटेड होते हैं। तो अगर आप गवर्नमेंट क्षेत्र से रिलेटेड कार्य करेंगे तो वहाँ से आप अच्छे धन अर्जित करेंगे और आपके सुखों में वृद्धि होगी। तो अगर आप अपने तीसरे और पांचवें भाव को एक्टिवेट करते हैं तो आपको चौथे भाव का सुख अपने आप स्वतः ही।